भारत में लॉंच होगी दुनिया की सबसी सस्ती इलेक्ट्रिक कार नमस्कार दोस्तों क्या आपने कभी अपने लिए इलेक्ट्रिक कार खरीदने के बारे में सोचा है अगर नहीं, तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप इस इलेक्ट्रिक कार के दिवाने हो जाएंगे और इसे खरीदने का मन जरूर बना लेंगे कुछी दिन पहले आयोजित हुए AutoExport 2020 में Great Wall Motors ने अपनी सस्ती इलेक्ट्रिक कार और आरवन को पेश किया था और खास बात ये है कि ये कार दुन्या की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार है और ये कई आधोनिक वीजोर से लैस भी है और आज आप और आरवन के स्पेसिफिकेशन से लेकर कीमत तक की पूरी जानकारी पाने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेकिन आगे बढ़ें उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल रियल आटो न्यूस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजेगा बात करें अगर हम ड्राइविंग रेंज की तो एक बार फुल चार्ज करने पर ये इलेक्ट्रिक कार 351 किलो मिटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है इस कार में 35 किलो वाट की इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है जो की 48 PS की अधिकतम पार और 125 न्यूटन मीटर का पीक टार्ग जेनरेट करती है सेफ्टी की बात करें तो इस कार के बेस वेरियंट में दो एरबैग, ABS, रिवर्स पारकिंग सेंसर और कैमरा, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम और हिल स्टार्ट असेस्ट जैसी खास सेफ्टी फीचर्स दिये गए हैं वहीं इसके टॉप वेरियंट, Goddess Edition में, Autonomous Emergency Braking और छे एरबैग जैसी अदेशनल सेफ्टी फीचर्स भी दिये गए हैं दुनिया की सबसे सस्ती ये इलेक्रिक कार मारूती की सिल्लैरिया से भी छोटी है जी हाँ, इसकी लंबाई 3.49 मीटर है भारत में लाँच होते ही, Aura R1 का सीधा मुकाबला, Tata Tigor EV और Renault की आने वाले इलेक्रिक कार से होगा खास फीचर्स के मामले में, Aura R1 में Floating Type Touchscreen Infotainment System दिया गया है वहीं एक और खास बात ये है, कि आप सिर्फ 40 मिनट में इस कार को 80% तक चार्ज कर सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि वो सब तो ठीक है, लेकिन दुनिया की इस सबसे सस्ती इलेक्रिक कार की कीमत क्या है तो हम आपको बता दें कि जानकारों के मुताबिक Aura R1 की कीमत 6.2 लैक रूपीज से 8 लैक रूपीज के बीच हो सकती है तो दोस्तों आपको देश की सबसे सस्ती और स्टाइलिश लूप वाली इलेक्रिक कार और R1 कैसे लगी हमें कॉमेंट्स में जरूर बताइए वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेर जरूर कीजिए तैंक यू फो वाचिंग